नमस्कार दोस्तों, great to India YouTube channel में आपका स्वागत है। यह है फ्यूचर लर्निंग प्लेटफॉर्म। तो suchna sahayak भर्ती से related most important MCQ series. तो चलो स्टार्ट करते हैं सेशन का। तो सेशन का सबसे पहला क्वेश्चन, तो आज की अपनी जो क्लास है 19 नंबर क्लास रहेगी। तो most important MCQ series computer विज्ञान के। सबसे पहला क्वेश्चन, किसी कंप्यूटर हार्ड कंप्यूटर सिस्टम के मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स भागों को क्या कहा जाता है? तो इस भागों को क्या कहा जाता है? जैसे आप इनको कंप्यूटर सिस्टम के जो मैकेनिकल, इलेक्ट्रिक और इलेक्ट्रॉनिक्स भाग को क्या कहा जाता है, उसे हार्डवेयर कहा जाता है। जिसे आप टच कर सकते हैं उसे क्या कहा जाता है, हार्डवेयर कहा जाता है। और जिसमें आप वर्क करते हैं उसे हम क्या कहते हैं, सॉफ्टवेयर। सॉफ्टवेयर की टू कैटेगरी होती है, आपको ध्यान रखना है। सॉफ्टवेयर जो होता है, एक तो होता है सिस्टम सॉफ्टवेयर, एक आपको ध्यान रखना है सिस्टम सॉफ्टवेयर, सेकंड ध्यान रखना है यूटिलिटी सॉफ्टवेयर, और थर्ड याद रखना है यहाँ पे एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। तो ये सॉफ्टवेयर की तीन कैटेगरी है, वो आपको ध्यान रखनी है। आप सिस्टम सॉफ्टवेयर में वेरी इंपॉर्टेंट दो पॉइंट रहते हैं, सी और जी आई ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। 2500 क्लॉक साइकिल प्रति सेकंड क्रियान्वित पर क्रियान्वित कर सकने वाला सीपीयू की क्लॉक दर क्या होगी? तो यहाँ पे जो सीपीयू की 2500 क्लॉक साइकिल का मतलब होता है, यहाँ पे ध्यान रखें 2.5 के का हर्ज, किलो हर्ज जो होता है, यहाँ पे सही आंसर आएगा बी। डीपीआई, डीपीआई की फुल फॉर्म ध्यान रखें। डीपीआई जो है प्रिंटर की क्वालिटी मेजरमेंट करने के लिए यूज की जाती है। तो डीपीआई मतलब dot per inch, dot per inch. तो डीपीआई की फुल फॉर्म ये ध्यान रखें। दूसरी चीज़, यहाँ पे डीपीआई प्रिंटर रिजोल्यूशन का एक माप है जो ये दर्शाता है कि प्रिंटर में कितने इंक डॉट रख सकता है। तो यहाँ पे कितने इंक, तो वो एक इंच रख सकता है। सही आंसर क्या रहेगा, ए। एडीएसएल का पूरा नाम क्या है? एडीसीएल, एडीएसएल का जो पूरा नाम है वो क्या है, असेमेट्रिक डिजिटल सब्सक्राइबर लाइन। तो सही आंसर सी। डेटा एंट्री के समय और के बीच स्विच करने के लिए इंसर्ट कुंजी का प्रयोग किया जाता है। तो इंसर्ट कुंजी का जो प्रयोग किया जाता है यहाँ पे इंसर्ट और ओवरराइट करने के लिए प्रयोग किया जाता है। किसी काम को करने के लिए इस्तेमाल किया जाने वाला सबसे आम माउस क्लिक कौन सा होता है? सबसे ज़्यादा जो माउस क्लिक जो यूज होता है वो होता है सिंगल क्लिक। यहाँ पे ट्रू और फॉल्स कथन बताना है आपको। यहाँ पे दो कंडीशन दे रखी है, इसमें से कौन सा ट्रू है और कौन सा गलत है वो बताना है। डीपीआई जितनी कम होगी इमेज उतनी ही साफ होगी, बिल्कुल रॉन्ग। इनपुट और आउटपुट डिवाइसों को पेरिफेरल डिवाइस कहा जाता है, बिल्कुल राइट। पेरिफेरल डिवाइस कौन सा होता है, इनपुट डिवाइस और जो आउटपुट डिवाइस होता है।
निम्नलिखित मिलान करें, यहाँ पे दो सेट दे रखे हैं, इन दोनों सेट को यहाँ पे मिलाना है। तो यहाँ पे दोनों सेट को मिलाने की कोशिश करते हैं। देखिए वॉन न्यूमन, तो ये जो वॉन न्यूमन है ये कौन थे, आपको ध्यान रखना है एट का, एट क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट रहेगा। तो ये थे संग्रही प्रोग्राम अवधारणा। फिर देख सकते हैं सेकंड, सेकंड का क्या दे रखा है, एफ एन आई ए सी, मतलब ये जो था पहली पीढ़ी में फर्स्ट जनरेशन का कंप्यूटर था। आई बी एम 360 जो है तीसरी जनरेशन का कंप्यूटर है। तो यहाँ पे सही आंसर आएगा बी, ए और सी, सही आंसर आएगा इसका सी। नाइन्थ नंबर, वो लैंग्वेज जो असेंबलर द्वारा बना बाइनरी कोड में परिवर्तित की गई हो उसे क्या कहा जाता है? तो उस लैंग्वेज को कहा जाता है असेंबली लैंग्वेज। ध्यान रखें असेंबलर द्वारा बाइनरी कोड में परिवर्तित करने की प्रोसेस को क्या कहा जाता है? असेंबली लैंग्वेज कहा जाता है। निम्नलिखित में से किस श्रेणी का सॉफ्टवेयर संसाधन प्रबंधन, प्रोसेस प्रबंधन, मेमोरी पर प्रबंधन जैसे कार्य करता है? तो ये कौन करता है? ये करता है सिस्टम सॉफ्टवेयर। सही आंसर रहेगा टेन का बी। निम्नलिखित में से कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? तो यहाँ पे जो ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है वो आपको बताना है। तो यहाँ पे ध्यान रखें ओपेरा जो होता है ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं होता, ये एक क्या होता है? ब्राउज़र होता है। ओपेरा क्या होता है? एक ब्राउज़र होता है। निम्नलिखित में से कौन सा टाइम शेयरिंग ऑपरेटिंग सिस्टम है? तो टाइम शेयरिंग जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो कौन सा है? वो है एक यूनिक्स। यूनिक्स एक टाइम शेयरिंग ऑपरेटिंग सिस्टम है जो सी आई मतलब करेक्टर यूजर इंटरफेस पे वर्क करता है। एसएसडी के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन यहाँ पे असत्य है? तो एसएसडी के संदर्भ में आपको असत्य बताना यहाँ पे कथन, तो देखते हैं सत्य कौन कौन से है फिर। तो ये कह रहा है एसएसडी का अर्थ है सॉलिड स्टेट ड्राइव, बिल्कुल राइट, इसकी फुल फॉर्म बिल्कुल ट्रू है ये। एसएसडी एसडीडी से तेज है, बिल्कुल एचडीडी से एसएसडी जो होती है वो तेज होती है, तो मतलब ये भी ट्रू ये भी ट्रू। एसएसडी एचडी से सस्ता होता है, ये गलत है क्योंकि वो महंगा होता है। तो यहाँ पे आपका सही आंसर रहेगा थर्टीन का सी। सात सौ अड़सठ किलोबाइट्स और वन पॉइंट फाइव मेगाहर्ट्ज़ का योग होगा। तो यहाँ पे सात सौ अड़सठ और वन एम बी, वन मतलब one zero two four M B plus seven six eight, मतलब यहाँ देख सकते हैं दो छः दो आठ नौ और सात, मतलब यहाँ समथिंग सत्रह सौ बारानवे आ रहा है। तो यहाँ पे जो फोर्टीन का जो सही आंसर रहेगा वो रहेगा two point fifty five megabytes, क्योंकि ये किलोबाइट्स में और यहाँ पे वन पॉइंट फाइव मेगाबाइट्स में है। कंप्यूटर बूट प्रोसेस के संदर्भ में बायोस किसका एग्जाम्पल है? तो बायोस क्या होता है? ये एक फर्मवेयर होता है। बायोस क्या होता है? ये एक फर्मवेयर होता है। सही आंसर आएगा सी।
सिक्सटीन, निम्नलिखित में से कौन सा एक क्लास बी का आईपी एड्रेस है? यहाँ पे बी का जो आईपी एड्रेस है वो कौन सा है, वो है यहाँ पे सही आंसर रहेगा इसका ए। निम्नलिखित में से कौन विंडोज टास्क बार में स्थित होता है, जैसे फैक्स, प्रिंटर आदि। सिस्टम फंक्शन तक आसान एक्सेस करने के लिए बहुत छोटा आइकन रखता है, उसे क्या कहा जाता है? तो उसे जो कहा जाता है यहाँ पे 17 के लिए जो सही आंसर रहेगा वो है सिस्टम ट्रे। निम्नलिखित में से कौन विंडोज शटडाउन का सही विकल्प नहीं है? तो शटडाउन का जो सही विकल्प नहीं है वो बताना, लॉग ऑफ होता है, रिस्टार्ट होता है, स्लिप होता है, लेकिन फ्रीज नहीं होता है। सही आंसर ए। सत्य और असत्य कथन बताना है। Windows desktop user interface system tray task bar का हिस्सा है, तो यहाँ पे 19 का देख सकते हैं, बिल्कुल टास्क बार का हिस्सा है, बिल्कुल ट्रू है। विंडोज में शिफ्ट डिलीट दबाने डिलीट की गई आइटम रिसाइकल बिन में चला जाता है, तो देखो शिफ्ट डिलीट से वो रिसाइकल बिन में नहीं जाता है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पहला सत्य है, दूसरा असत्य। बायोस, लॉग ऑफ और हाइबरनेट, इन दोनों को मिलाना है, तो यहाँ मिलान देखते हैं। तो यहाँ पे मिलान क्या है, तो सबसे पहला बायोस, बायोस एक फर्मवेयर होता है, तो सही आंसर क्या रहेगा देखते हैं सी, जहाँ पे सी है या तो बी होगा या फिर सी। चलते हैं आगे next, log off. Log off का मतलब होता है केवल वर्तमान यूजर सेशन को बंद करता है, तो मतलब यहाँ पे रहेगा ए, तो मतलब सी ए और बी, सही आंसर रहेगा इसका सी ए बी, मतलब सही आंसर रहेगा सी। ट्वेंटी का जो सही आंसर है वो है सी। निम्नलिखित में से कौन सा विंडोज एडवांस स्टार्टअप विकल्प विंडोज को सेफ मोड में स्टार्ट करता है लेकिन इंटरनेट एक्सेस के लिए नेटवर्क ड्राइवर और सर्विस को भी शामिल करता है? तो ये कौन शामिल करता है? ये करता है safe mode with command prompt. सही आंसर रहेगा बी। विंडोज 10 इस वर्ष रिलीज किया गया था, तो विंडोज 10 कब रिलीज किया गया था? तो ये जो किया गया था 2015 के अंदर रिलीज किया गया था। एक मजबूत पासवर्ड में होने चाहिए, तो मजबूत पासवर्ड जैसे alphabet, small, symbol, number one two three, ये जो सारा स्ट्रॉन्ग पासवर्ड के एग्जाम्पल है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं इसका जो सही होगा संकेत चिन्ह, अक्षरों, अंक, संकेत, उचित चिन्हों का मिश्रण जो होता है उसी से स्ट्रॉन्ग पासवर्ड बनाया जाता है। असिमेट्रिक क्रिप्टोग्राफी में प्राइवेट कुंजी आमतौर पर प्रयोग की जाती है, तो ये जो प्रयोग की जाती है संदेश डिक्रिप्ट करने के लिए करने हेतु प्रयोग की जाती है। सही आंसर बी। सेट मिलाना है सिमेट्रिक क्रिप्टोग्राफी, असिमेट्रिक क्रिप्टोग्राफी और साइफर टेक्स्ट क्या होता है यहाँ पे आपको ध्यान रखना है। तो पच्चीसवें का क्या आंसर होगा देखते हैं। तो फर्स्ट का जो सही आंसर क्या रहेगा, ये रहेगा सिमेट्रिक क्रिप्टोग्राफी होती है एनक्रिप्टेड टेक्स्ट, मतलब एनक्रिप्टेड टेक्स्ट मतलब यहाँ पे फर्स्ट जो है यहाँ पे आप देख सकते हैं, सॉरी यहाँ पे आप क्या होगा, एक मिनट, सेट वन और सेट टू मिलाना है, तो यहाँ पे देखते हैं।
तो पच्चीसवें का, तो फर्स्ट सिमेट्रिक क्रिप्टोग्राफी होती है ये प्राइवेट, क्या होती है? प्राइवेट क्रिप्टोग्राफी होती है। तो मतलब फर्स्ट का जो होगा वो रहेगा सी, इसका क्या रहेगा? सी। फिर देखते हैं आगे, फिर यहाँ पे क्या कह रहा है, सेकंड असिमेट्रिक क्रिप्टोग्राफी, तो ये होती है पब्लिक, तो यहाँ पे हो गया ए और लास्ट बचा जो अपना बी, मतलब सी ए बी सही आंसर रहेगा इसका बी है, ट्वेंटी फाइव का बी। ट्वेंटी सिक्स सत्य असत्य कथन बताना है। साइफर टेक्स्ट अनियमित रूप से अर्थहीन प्रतीत होता है, तो यहाँ पे अर्थहीन प्रतीत होता है, बिल्कुल राइट है, बिल्कुल ट्रू है ये। जीरो डे अटैक्स हस्ताक्षर आधारित अतिक्रम अनुसंधान तकनीक प्रभावी होती है, बिल्कुल गलत, प्रभावी नहीं होती है, और ये कह रहा प्रभावी होते हैं, तो यहाँ पे गलत। तो यहाँ पे आपके जो सही आंसर रहेगा फर्स्ट ट्रू और सेकंड गलत, सही आंसर छब्बीसवें का ए। तो दोस्तों आज का सेशन हम यहीं समाप्त करते हैं। तो चैनल को लाइक और शेयर जरूर करें। मिलते हैं कल नेक्स्ट क्लास में।